असलाम वालेकम एंड हलो टू आल स्टुडेंट्स उमीद है आप सब खरीयस से होंगे आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है हाइड्रो स्टैटिक स्केल्टन हाइड्रो स्टैटिक स्केल्टन के लफजी मतलब को देखते हैं तो हाइड्रो का मतलब होता है वोटर स्टैटिक का मतलब होता है टू स्टे और स्केल्टन कहते हैं बोड़ी के धांचे को अब याद रखे दुनिया में एनिमल किंग्डम्स के अंदर दो तीन तरह के स्केल्टन पाई जाते है एक एंडोसकेल्टन होता है जो बोड़ी के अंदर होता है जो के हड़ियों और कार्डिलेज पर मिश्टमल होता है एक एक्जोसकेल्टन होता है जो बोड़ी के बाहर होता है जो के आम दोर पर काइटनस या कलकेरियस होता है सिलेशियस भी हो सकता है लेकन दुनिया में कुछ अनिमल ऐसे हैं जिनने जैसे इन्वर्टी ब्रेड्स हैं उनकी बोड़ी में ना एक्जो स्केल्टन होता है ना एंडो स्केल्टन होता है और उनकी बोड़ी जो हैं वो बहुत सौफ्ट होती है तो उन्होंने अपनी बोड़ी में लाकोमोशन करने के लिए अपनी बोड़ी को सपोर्ट करने के लिए एक स्केल्टन अल्ला ताला ने उनको दिया हुआ है जिसे हाइड्रो स्टैटिक स्केल्टन कहते है यानि ये एक ऐसा स्केल्टन होता है जो के पानी की वज़ा से होता है इसमें अगर हम बात करें तो फाइलम सिलन्ट्रेटा जिसमें हाइडरा आ जिता है इसके लावा उबिलिया आ जाता है, सी अनेमनी आ जाती है, फाइलम एनलीडा जिसमें अर्थवरम आ जाता है, लीचीज आ जाती है, फाइलम निमर्टिया और बहुत सारे मुलस्का के कुछ अनिमल के अंदर भी ये स्केल्टन जो है, वो मौझूद होता है अब एक्जेंपल के तोर पर यहां पर मैंने दो जानदारों का इंतखाब किया है, उसमें सबसे पहला जो है, फाइलम सिलन्ट्रेटा नाइडेरिया से, एनिमल का नाम है सी अनेमनी और दूसरे नंबर पर हम डिसकस करेंगे अर्थवरम के अंदर, साथ ही हम साथ रिलेटेड उसकी लाको मुशन है, वो भी डिसकस करेंगे, तो आईए सबसे पहले वीडियो के पहले हिस्से की तरफ चलते हैं, जहां पर हम हाइडरो स्टैटिक स्कैल्टन जो है, आप स्टेडी करेंगे सी अनेमनी के अंदर, सी अनेमनी जो है, ये एक एनिमल है, जो के स्टेशनरी हो होता है, किसी पत्थर या चेटान के साथ अटेच होता है, इसकी बॉड़ी सिलेंडरी कल होती है, नाम थोड़ा सा मुश्किल है, पढ़ने में मुश्किलात आती है, लेकिन इसकी जो टूप प्रननसियेशन है, वो है सी अनेमनी, इसका तालग उसी फाइलम से है, जिसमें ह पहले होते हैं, नीचे इसकी बॉड़ी है, सिलेंडरी कल जिसमें दो तरा के मसल्स होते हैं, जिनमें लॉणिचूरनल मसल्स हैं और सर्कुलर मसल्स हैं, दर्मयान के अंदर आपको एक कैविटी नजर आ रही है, जिसके अंदर पानी भार जाता है, इसे गेस्ट्रोवेस्क करता है, stand करता है पानी की मज़ से ही इसका skeleton वो डिवैल्प होता है, बिलकुल ऐसे ही जैसे एक बलून होता है अगर आप बलून में से हवा निकाल दें तो बिलकुल पिचक कर नरम हो जाता है और अगर इसके अंदर पानी या हवा भर दें, तो वो ही बलून जो है, वो तनौव की शकल किया ऩाय का लिता है, अकड़ाओ में आजता है, टर्जिड हो जता है तो यहां पर क्या होता है, कि जब इसकी बौड़ी ने जो है, वो जो है, वो अप राइट होना हो, सीधा होना हो, लमबाई में अदाफा करना हो, मसल हैं वो रिलैक्स होते हैं यहां पर मैंने तरम्यान में लॉंगिचूडनल मसल भी बनाई हुए हैं यहां पर भी आपको नजर आ रहे हैं तो जब इसकी बॉड़ी के लॉंगिचूडनल मसल रिलैक्स होते हैं तो क्या होता है कि इसकी बॉड़ी में जो पानी मौट जो है वोपन हो जाता है और पानी जो है उसके अंदर दाखल हो जाता है और सर्कुलर मसल जो है वो कॉंट्रेक्ट करते हैं तो इसकी बोड़ी जो है वो इलांगेटर हो जाती है और अपराइट पोजिशन में चली जाती है आम दोर पर ये ऐसी हालत में रहता है यहां पर रहकर अपने टेंटेकल के मिलशे शुकार भी करता है, खाना भी खाता है, अपने दिन भर के जो functions हैं उन्हें परफॉर्म भी करता है लेकिन जैसे ही इसको किसी दुशमन का सामना करना पड़ता है, कोई पैरसाइट आजटा है या रात का मौसम होजता है, दिन का मौसम खत्म होजता है, तो क्या होता है कि इसने अपने आपको रीट्रेक्ट करना होता है retract करने के लिए ये अपने longitudinal muscle जो हैं जो इसकी लंबाई के अंदर मजूद हैं यहां पर भी आपको नदर आ रहे हैं ये contract होते हैं जब ये contract होते हैं तो उससे क्या होता है कि जो पानी है गेस्ट्रो वेस्कुलर कैवटी में वो उसके उपर pressure पड़ता है और वो पानी बाहर नि से relax होकर कुछ रसा जो है वहां पर गुजारता है जैसी फिर उसने सूरज की रोशनी निकलती है या शिकार करना है या खाना खाना है या कुछ भी करना है activities करनी है तो यह दोबारा फिर जो है इलांगेटर हो जाता है जहां पर उसकी चुड़ाई कम हो जाती है लंबाई मे पर पड़ता है और बोड़ी जो है वो टर्जिड हो जाती है अकड़ाओ में आ जाती है तनाव में आ जाती है इसलिए इस तरह के जो स्कैल्टन होते हैं उन्हें हम हाइट्रोस्टैटिक स्कैल्टन जो है वो कहते हैं अब इस तरह का जो स्कैल्टन है यह बहुत सारी सौफ परम की बोड़ी जो है वो elongated होती है और segmented होती है metamerically segmented होती है यहने भी यहाँ पर segment बनाई है यह surface है और उसके उपर यह animal जो है यह मौजूद है अब इस बोड़ी के अंदर भी salome cavity होती है जिसके अंदर salomic fluid बरा होता है और इसके अंदर भी कोई bones, कोई cartilage, कोई carton या इस place होती है अगर हम इसकी body का cross section काड़ कर देखें तो इसके अंदर भी हमें दो तरह के muscles नजर आते हैं एक है circular muscle जो के उसके circumference में होते हैं यानि गुलाई के अंदर होते हैं और एक longitudinal muscle होते हैं जो के अर्थवर्म की लंबाई के रोख होते हैं तो दोनों muscle जो है यह फिर जब alternate contract और relax करते हैं तो इसकी body के अंदर skeleton भी पैदा होता है और इसकी movement भी पैदा होती है जो के आम तर पर एक musical instrument accordion like होत wide होई होई है और कहीं पे थिन होई है यहां पर थिक है यहां पर थिन है यहां पर तो इसकी body में alternate thickness और thinness जो है वो पाई रहती है जब मैं इसके पतले सिरे जहां पे इसकी body thin होई होई है वहां से cross action काड़ कर देखता हूं तो क्या देखता हूं कि यह green color के muscles हैं यह circular muscles हैं ज कोड़ी जो है वो इलांगेटड हो जाएगी और थिन हो जाएगी एर दा सेम टाइम आपको रैड कलर के मसल्स नदर आ रहे हैं लंबाई के रुख ये लांगी चूडल मसल्स हैं लेकर ये इस वकत रिलैक्स हालत में हैं और इस दोनों मसल्स के एक के कॉंट्रेक्ट होने और रिलैक्स होने में इसकी जो बॉंटी है वो इलांगेटड हो चुकी है और साथ ही साथ वो थिन हो चुकी है अब मैंने क्या किया है कि यह जो पोर्शन है जो के थोड़ा सा स्वेलिंग हुआ हुआ है यहां से जब हमने क्रॉस सेक्शन काड़ कर देखा है तो यहां पर भी दोनों तरह के मसल्स मजूद हैं सरकुलर मसल्स भी हैं और लांगिचूडनल मसल्स भी हैं अगर आप यहां पर देखें तो ग्रीन कलर के सरकुलर मसल्स हैं लेकर यह रिलैक्स हालत में हैं और यहां पर रेड कलर में आपको मसल्स नदर आ रहे हैं यह लांगिचूडनल मसल हैं लेकर यह contracted हालत में हैं अब जब longitudinal muscle contract होंगे और circular muscle relax हो जाएंगे तो इसकी body short हो जाएगी और साथ ही साथ ठिक भी हो जाएगी तो इसलिए आपको यहां पर जो है वो circular muscle relax नज़र आएंगे और longitudinal muscle contract नज़र आएंगे फिर इसी तरीके से यहां पर circular muscle contract हैं और longitudinal relax हैं तो alternately यह process होता है जब यह muscle contract और relax होते हैं तो body के अंदर जो silom होती है उसके अंदर जो silomic fluid होता है उसके उपर pressure पड़ता है और वो जो pressure है वो पूरी body के अंदर equally distribute हो जाता है जिस से यह जो body है animal की वो थोड़ा सा आगे की तरफ move करती है अब यहां पर देखें तो circular muscle जो हैं रिलाक्स हैं लांगिजूनल muscle जो हैं वो contract हुए हैं सिलामिक fluid के उपर pressure पड़ा वो pressure जो है वो आगे की तरह move होगा अब यह देख यह condition हो गई है body जो है वो thin और long हो गई है यहां पर circular muscle contract हो गए हैं और साथ ही long ही जोड़ा हो जेंगे फिर इसी तरीके से alternately यहां पर फिर क्या होगा circular muscle relax हो जेंगे और long ही जोड़ा हो जेंगे फिर body जो है वो thick और short हो जेगी तो alternately बारी बारी थे circular muscle और longitudinal muscle के contract और relax होने से एक लहरदार movement पैदा होती है जिससे यह animal आगे की तरफ flow करता है इसके साथ यह देखा गया है कि body के हर segment में pair of kiteness CT होते हैं ब्रिसल्स होते हैं जिने CT कहा जाता है यहां पर अगर आप देखें तो बरीक बरीक कांटे नजर आते हैं जिनको मैंने बढ़ा करके नहीं दिखाया लेकिन आम तरफ पर कीटी या CT भी बोला जाता है यह जो CT होते हैं यह फिर जमीन के अंदर penetrate कर जाते हैं मट्टी के अंदर penetrate कर जाते हैं और locomotion में help करते हैं such skeleton is also known as hydrostatic skeleton इस तरीके से आज हमने दो तरह के जानदारों में hydrostatic skeleton को समझने की खोशिश किया है I hope के concept clear हो गया होगा next lecture तरके लिए जाज़त दें Allah पेस